और ये नकली ड्राइवर कहाँ जा रहा है? ओ शिट यार, नकली ड्राइवर ने यहाँ के सारे गार्ड्स को मार दिया और ये नकली ड्राइवर यहाँ से भाग चुका है। तो चलो यार, ये मैंने नकली ड्राइवर को घायल कर दिया और यहाँ पर मेरी सारी मिलिट्री भी आ चुकी है। तो फाइनली यार अपने को सब कुछ क्लियर हो चुका है, ट्रेवर की रिपोर्ट आ चुकी है और ट्रेवर की रिपोर्ट में ये आया है। Hey guys, welcome to another episode of GTA 5। यार आज के एपिसोड में अपन नकली ड्राइवर को मारने वाले हैं। यार आ जाओ, चलते हैं। हाँ तो यार तुम्हें पता है एट लास्ट लेस्टर ने मेरे को कुछ इन्फॉर्मेशन दी थी जिससे अपने को क्लियर हो गया था कि यार ये जो फीमेल माफिया है ना, ये लॉस सैंटोस में एंटर हो चुकी है। उसके बाद अपन ने यार काफ़ी प्लानिंग करी और हमारा एंड डिसीजन ये निकला कि यार अपन लॉस सैंटोस में लॉकडाउन लगा देंगे। तो यार वही लॉकडाउन की परमिशन लेने के लिए ये मैं मिलिट्री बेस के सीक्रेट एरिया में आ चुका हूँ, जहाँ मैंने मिलिट्री जनरल से बात कर ली है। बाकी यार ये मिलिट्री जनरल बोल रहे हैं कि यार अपन लॉस सैंटोस के अंदर लॉकडाउन नहीं लगा सकते, क्योंकि यार ये जो फीमेल माफिया है ना, ये है मेरी पर्सनल प्रॉब्लम, ये मिलिट्री इसके अंदर हमारी कोई हेल्प नहीं कर सकती। बाकी यार इस मोमेंट पे ना मेरा दिमाग बहुत गर्म हो रहा है, मुझे अभी समझ नहीं लग रहा कि यार मुझे क्या करना चाहिए। अगर मिलिट्री मेरी हेल्प नहीं करेगी तो यार अपन ये फीमेल माफिया को कैसे पकड़ सकते हैं। तो यार मैं सोच रहा हूँ कि यार लेस्टर से फटाफट मैं बात कर लेता हूँ, वही बताएगा कि यार अपने को आगे क्या करना चाहिए। तो चलो यार लेस्टर से मैंने बात कर ली है, वो बोल रहा है कि यार अपने पास ना सिर्फ अभी एक ही तरीका बचा है जिससे अपन ये फीमेल माफिया को पकड़ सकते हैं। वो बोल रहा है कि यार अगर अपने को पता लग जाए ना कि यार कौन सा असली ड्राइवर है और कौन सा नकली, तो ऑब्वियस सी बात है यार अपन असली ड्राइवर से सारी इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे। तो यार मैं अभी उसी हॉस्पिटल में जा रहा हूँ जहाँ पर अपन ने उस ड्राइवर को पकड़ा था। तो यार अभी तो मैं जाके क्लियर करने ही वाला हूँ कि यार ये असली ड्राइवर कौन सा है और नकली ड्राइवर को तो यार मैं छोड़ने नहीं वाला। तो चलो यार ये मैं सीक्रेट एरिया से बाहर आ चुका हूँ, जल्दी से अपन अपनी गाड़ी में बैठते हैं और यहाँ से निकलते हैं। बाकी यार जैसे तुम देख पा रहे हो आज गाड़ी मैं नहीं चला रहा, क्योंकि यार आज गाड़ी चला रही है मेरी ये पर्सनल असिस्टेंट। तो हाँ भाई अपना भी थोड़ा स्वैग होना चाहिए ना, मतलब मैं military colonel हूँ तो यार इतना तो बनता ही है। तो चलो यार जल्दी से इस एरिया से निकलते हैं। बाकी यार लेस्टर से मैंने अभी कॉल पे बात करी है, वो बोल रहा है कि ड्राइवर को होश आ चुका है और उसके सारे टेस्ट वगैरह चल रहे हैं। बाकी यार अभी तो जाके अपने को हॉस्पिटल में क्लियर होने वाला है कि यार ये ड्राइवर असली है या फिर नकली। अगर ये ड्राइवर नकली हुआ ना तो यार अपने लिए एक बहुत तगड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। आपको पता है कि यार अपना ये जो दूसरे वाला ड्राइवर है ना, वो अपने को कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा। तो यार मुझे तो अभी समझ नहीं आ रहा कि अपने को क्या करना चाहिए। बाकी यार ये जो मिलिट्री जनरल है ना, ये भी थोड़ा दिमाग से सठिया गया है, क्योंकि यार ये इसने मेरी काफ़ी सिक्योरिटी कम कर दी है और ये बोल रहा है कि यार अगर तूने कोई भी मिलिट्री यूज़ करी ना फीमेल माफिया को पकड़ने के लिए तो यार ये मेरे को जॉब से निकाल देगा। तो भाई मैं अपनी जॉब खोना नहीं चाहता, इस करके यार मेरे को मिलिट्री यूज़ नहीं करनी।
मतलब मिलिट्री तो अपन यूज़ करेंगे पर छुप छुप के करेंगे। बाकी यार अभी मैं जल्दी से हॉस्पिटल चलता हूँ और वहाँ जाके देखते हैं कि अपना क्या सीन बनने वाला है। बाकी यार फ्रैंकलिन को मैंने भेजा है कुछ पॉलिटिशियन के पीछे ताकि यार वो पता लगा सके कि यार ये फीमेल माफिया के साथ कौन सा पॉलिटिशियन मिला हुआ है। बाकी यार अभी तक भी मेरे को उस पॉलिटिशियन का नाम तो क्लियर नहीं हुआ। बाकी यार फ्रैंकलिन मेरे को बता रहा था कि यार उसको ना तीन से चार पॉलिटिशियन पे शक है, उन्हीं में से यार कोई पॉलिटिशियन ना मिला हुआ है फीमेल माफिया के साथ। अगर अपने को एक बार क्लियर हो गया ना कि यार कौन सा पॉलिटिशियन फीमेल माफिया के साथ मिला हुआ है, उसके बाद यार मैं उस पॉलिटिशियन को नहीं छोड़ने वाला। बाकी यार अभी तक कुछ नाम तो क्लियर नहीं हुआ। बाकी यार अभी फ्रैंकलिन अपने को कुछ इन्फॉर्मेशन देगा, उसके बाद ही अपने को कुछ क्लियर होने वाला है। तो चलो यार जल्दी से मैं हॉस्पिटल चलता हूँ और आपको वहीं पर जाके मिलता हूँ। तो फाइनली यार ये वो मैं हॉस्पिटल में आ चुका हूँ जहाँ पर ट्रेवर को रखा गया है। अभी जल्दी से गाड़ी को साइड पे पार्क करते हैं और अंदर चलते हैं। तो चलो यार यहाँ पर मेरी सारी गाड़ियाँ रुक चुकी हैं और यहाँ पर मेरी सिक्योरिटी भी मेरे साथ आई हुई है। तो यार यहाँ से जल्दी से एंटर करते हैं और जाके मैं लेस्टर से पूछने वाला हूँ कि यार ये ट्रेवर ने क्या-क्या बयान दे दिया है। तो यार यहाँ पर मैं अंदर तो आ चुका हूँ और यहाँ पर मेरी सारी सिक्योरिटी ने ट्रेवर को घेरा हुआ है। तो यार यहाँ पर इसको होश तो आ चुकी है। जल्दी से यार मैं लेस्टर से जाके बात कर लेता हूँ और पूछता हूँ कि यार ट्रेवर ने क्या-क्या बताया है इसको। तो यार मैंने लेस्टर से बात कर ली है, वो बोल रहा है कि यार इसने कुछ अपने को खास इन्फॉर्मेशन तो नहीं दी है क्योंकि यार इसके अभी टेस्ट की रिपोर्ट आने वाली है। इसकी टेस्ट की रिपोर्ट आने के बाद ही अपने को क्लियर होगा कि यार ये असली ट्रेवर है या फिर नकली। तो चलो यार ये डॉक्टर साहब से पूछ लेते हैं कि यार ये ट्रेवर असली है या फिर नकली। तो फाइनली यार अपने को सब कुछ क्लियर हो चुका है, ट्रेवर की रिपोर्ट आ चुकी है और ट्रेवर की रिपोर्ट में ये आया है कि यार ये ट्रेवर असली है क्योंकि यार इसके फेस के ऊपर कोई भी सर्जरी नहीं हुई। तो यार जल्दी से जाके यार लेस्टर से मैं पूछ लेता हूँ कि यार ये ट्रेवर का अपने को क्या करना चाहिए। हाँ तो यार लेस्टर से मैंने बात कर ली है, वो बोल रहा है कि यार अपने को इसको बंदी बना लेना चाहिए और जाके जेल में बंद कर देना चाहिए ताकि यार वहाँ पर अपन इसको टॉर्चर कर सकें और इससे फीमेल माफिया के बारे में सारी इंफॉर्मेशन निकाल सकें। तो चलो यार ये मेरे साथ जाने के लिए रेडी हो गया है। अगर इसने कुछ भी शैतानी करी ना यार मेरी सारी मिलिट्री इसको मार देगी। वैसे तो यार ये शैतानी बिल्कुल नहीं करने वाला, तुम देख ही पा रहे हो ये तो बहुत डरा हुआ है और मेरी इतनी तगड़ी मिलिट्री आ चुकी है। तो यार ये सारी मिलिट्री इसको लेके जाने वाली है जेल के अंदर। तो चल ड्राइवर फटाफट से मेरे हेलीकॉप्टर में बैठ जा, मैं तेरे को बाई कार नहीं लेके जाने वाला क्योंकि यार मुझे पता है अगर मैं तेरे को कार से लेके गया ना तो यार तू कोई ना कोई शैतानी कर देगा। बाकी यार इधर वाली साइड पे भी तुम देख पा रहे हो मेरी कितनी ज़्यादा मिलिट्री आ चुकी है। तो चल लेस्टर तू भी मेरे हेलीकॉप्टर में बैठ जा, अभी अपन यहाँ से निकलने वाले हैं। और एक बार ट्रेवर को देखो भाई, मतलब पूरा ऐसे हेडफोन डाल के बैठा हुआ है जैसे इसकी बाप की शादी होती है। तो चलो यार लेस्टर हेलीकॉप्टर में बैठ चुका है, अभी जल्दी से जेल के लिए निकलते हैं। बाकी यार तुम देख ही पा रहे हो मेरी इतनी तगड़ी सिक्योरिटी ट्रेवर को घेरे खड़ी है।
अगर ट्रेवर ने कुछ भी उल्टी हरकत करने का कोशिश करी ना तो यार ये सारी सिक्योरिटी इसको मार देगी। वैसे तो यार ट्रेवर कुछ गलत करने का सोचेगा भी नहीं, क्योंकि यार इसको ना इस सिक्योरिटी से बहुत डर लग रहा है। बाकी यार मैं सोच रहा हूँ कि यार इस ट्रेवर के सामने ना अपन ऐसा एक्ट करें कि यार इसको अपन ने माफ़ कर दिया है, ताकि यार अपन इसकी सारी इंफॉर्मेशन निकाल पाएँ और फीमेल माफिया के बारे में जो जो इसको पता है ना वो भी अपन पता कर पाएँ। वैसे यार इसको मैं माफ़ तो नहीं करने वाला, बस ऐसी एक्टिंग करूँगा कि यार अपन ने इसको माफ़ कर दिया है। तो यार अभी जल्दी से जेल चलते हैं और वहाँ पर जाके इसको थोड़ा टॉर्चर करते हैं। बाकी यार ये असली ड्राइवर को मैं ज़्यादा टॉर्चर नहीं करने वाला। आपको पता है कि यार अगर अपन ने इसको ज़्यादा टॉर्चर किया ना तो यार ये अपने को कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं देगा। तो यार मैं नहीं चाहता कि यार ऐसा कुछ हो। तो यार मैं सोच रहा हूँ कि यार एक मोमेंट के लिए दिखाने के लिए ना इसको माफ़ कर देते हैं, ताकि यार ये अपने को सारी इंफॉर्मेशन दे दे। तो चलो यार ये जेल वाली लोकेशन आ चुकी है और ऑलमोस्ट यार ये मेरे को जेल भी दिखना शुरू हो गया है। फटाफट से अपने ये हेलीकॉप्टर को लैंड करते हैं और फिर देखेंगे कि यार अपन ये नकली ड्राइवर के साथ क्या करते हैं। मैं सोच रहा हूँ कि यार अपने को ना कुछ नकली ड्राइवर के साथ बहुत गंदा ही करना है। तो यार तुम भी कमेंट सेक्शन में अपनी राय दे सकते हो, जल्दी से जाके कमेंट कर दो कि यार अपने को ये नकली ड्राइवर के साथ क्या करना चाहिए। तो ऑलमोस्ट यार ये मेरा हेलीकॉप्टर लैंड हो चुका है। फटाफट से यार ये सारी मेरी सिक्योरिटी ने ड्राइवर को बंदी बना लिया है। बाकी यार तुम देख ही पा रहे हो मेरे साथ ये इतनी तगड़ी सिक्योरिटी आ चुकी है ताकि यार ट्रेवर यहाँ से ना भाग पाए। तो चलो यार जल्दी से जेल में एंटर करते हैं और देखते हैं कि यार वो नकली ट्रेवर कहाँ पर है। तो चलो यार ये मैं जेल के अंदर तो एंटर हो चुका हूँ, अभी जल्दी से अपने को नकली ट्रेवर को ढूंढना होगा। बाकी यार यहाँ पर तो भाई मेरे को कहीं भी नहीं दिख रहा नकली ट्रेवर, यहाँ पर तो कुछ जेल खाली है। ओ हाँ यार अभी मेरे को याद आया कि यार लेस्टर बोल रहा था कि यार ये जो नकली ट्रेवर है ना ये रहता है हमेशा फर्स्ट फ्लोर पे। तो यार मेरे को फर्स्ट फ्लोर के सारी जेल्स देखनी होंगी कि यार अपने को ट्रेवर कहाँ मिलने वाला है। बाकी यार अभी तक मेरे को ट्रेवर दिखा तो नहीं, और ये भाई ट्रेवर जैसा कोई बंदा दिख रहा है, नहीं भाई ये तो ट्रेवर नहीं है। तो यार यहाँ पर सारी जेल्स के अंदर मेरे को जाके देखना होगा कि यार ट्रेवर अपने को कहाँ मिलने वाला है। तो यार फर्स्ट फ्लोर तो ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है, पर यार यहाँ पर तो मेरे को कहीं ट्रेवर नहीं दिख रहा। I think यार ये सेकंड फ्लोर पे भी हो सकता है। बाकी यार मुझे अभी डर लग रहा है कि यार ट्रेवर कहाँ जा सकता है। तो यार अगर यहाँ पर अपने को ट्रेवर नहीं मिला तो ऑब्वियस सी बात है यार वो जिम वाले एरिया में हो सकता है। एक बार मैं जिम वाले एरिया में भी जाके देख लूँगा कि यार अपने को ट्रेवर वहाँ पर मिलने वाला है या फिर नहीं। तो यार यहाँ के सारे लॉकअप्स मैंने चेक कर लिए हैं, यहाँ पर तो भाई लिटरली कहीं पर भी ट्रेवर नहीं है। तो यार यहाँ से जल्दी से मैं नीचे चलता हूँ और ये मैं जंप लगा देता हूँ, और भाई क्या सर फूटा है मेरा, भाई पूरा खूनम खून हो चुका हूँ। खैर छोड़ो यार, फटाफट से यहाँ से बाहर निकलते हैं। तो चलो यार ये मैं जेल से बाहर आ चुका हूँ और यहाँ पर सायरन क्यों बज रहा भाई, और ये नकली ड्राइवर कहाँ जा रहा है? ओ शिट यार नकली ड्राइवर ने यहाँ के सारे गार्ड्स को मार दिया और ये नकली ड्राइवर यहाँ से भाग चुका है। तो यार मुझे इसका पीछा करना होगा और इसको जाके पकड़ना होगा। बाकी यार ये नकली ड्राइवर ने इतनी ज़्यादा स्पीड उठा ली है कि लिटरली ये तो मेरे को दिख भी नहीं रहा।
कहाँ गया भाई ये नकली ट्रेवर? ओ शिट यार, ये नकली ट्रेवर तो यार इस जेल से भाग चुका है। तो यार मुझे तो समझ नहीं लग रहा कि यार मेरे को कहाँ जाना चाहिए। आई थिंक यार ये नकली ट्रेवर ना इसी रोड पे भागा था। बाकी यार आज ट्रैफिक भी इतनी ज़्यादा है ना कि यार मुझे पता नहीं लगने वाला कि यार ये ट्रेवर कहाँ को भाग चुका है। तो यार भाई यहाँ पर तो भाई लिटरली कहीं भी नहीं दिख रहा। तो यार ये नकली ड्राइवर पुलिस वाली गाड़ी लेके कहाँ भाग गया मुझे बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा। और रोड पे यार मेरे को कोई भी पुलिस की गाड़ी नहीं दिख रही। बाकी यार सामने वाली साइड से एक ये पुलिस की गाड़ी निकली है, आई थिंक यार इसी के अंदर ट्रेवर हो सकता है। तो यार यहाँ पर ये मैंने ग्रेनेड निकाल लिया। अब ये ग्रेनेड मैं इस गाड़ी के ऊपर मारने वाला हूँ ताकि यार इसके अंदर आग लग जाए और ये नकली ट्रेवर रुक जाए। बाकी यार ये ग्रेनेड तो भाई मैंने गलत जगह लगा दिया और ये ट्रेवर रुक चुका है। एक मिनट यार, यहाँ पर मैं गाड़ी से निकलूँ या नहीं? अगर मैं गाड़ी से निकल गया ना तो ऑब्वियस सी बात है यार इसके पास अच्छा मौका मिल जाएगा इसको यहाँ से भागने का। बाकी यार मेरे पास अभी कोई हैंड गन भी नहीं है जिससे मैं इस ट्रेवर को मार पाऊँ। बाकी यार ये ट्रेवर साइड पे भाग रहा है क्या? नहीं नहीं यार ये तो नकली ट्रेवर नहीं है, नकली ट्रेवर तो अभी भी अपनी गाड़ी में है। बाकी यार इसको अच्छा मौका मिल जाएगा और ये भाई यहाँ से भाग चुका है। तो यार जल्दी से मुझे इसका पीछा करना होगा। बाकी यार इस मोमेंट पे मैं किसी मिलिट्री वाले को भी नहीं बुला सकता। अगर मैंने साइड पे गाड़ी रोकी तो ऑब्वियस सी बात है यार ये ड्राइवर यहाँ से भाग जाएगा। बाकी यार ये ड्राइवर साइड वाली रोड पे मुड़ चुका है, जल्दी से मुझे इसका पीछा करना होगा और मैं इसके काफ़ी पास आ चुका हूँ। तो यार यहाँ पर मैं इसकी गाड़ी आगे लगा देता हूँ और फटाफट से उतरता हूँ गाड़ी में से और इसके ऊपर एम कर देता हूँ। बाकी यार इसको मेरे को अभी नहीं मारना, अगर मैंने इसको मार दिया ना तो यार अपन कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं निकाल पाएंगे। तो चलो यार ये मैंने नकली ट्रेवर को घायल कर दिया और यहाँ पर मेरी सारी मिलिट्री भी आ चुकी है। बाकी यार मैं इसको थोड़ा मार के चेक कर लेता हूँ कि यार ये ज़िंदा भी है या फिर मर गया। हाँ तो यार ये थोड़ा बहुत हिल रहा है, आई थिंक यार ये ज़िंदा ही है। जल्दी से इसको अपने हेलीकॉप्टर में डालते हैं और इसको हॉस्पिटल लेके चलते हैं। वहाँ पर जाके अपने को क्लियर हो जाएगा कि यार इसकी प्लास्टिक सर्जरी के पीछे किसका चेहरा है। तो यार जल्दी से ये मैं हेलीकॉप्टर में बैठ जाता हूँ और निकलते हैं अपन हॉस्पिटल में जाने के लिए। तो चलो यार ये मैंने अपना हेलीकॉप्टर उड़ा लिया, जल्दी से हॉस्पिटल चलते हैं और वहाँ पर जाके पता करते हैं कि यार इसकी प्लास्टिक सर्जरी के पीछे किसका हाथ है और ये असल में बंदा है कौन। तो यार अगर इसको होश आ गया ना तो मैं इसको बहुत पेलने वाला हूँ और इससे अपन पता करवाएंगे कि यार ये सारा नकली ट्रेवर वाला प्लान किस बंदे का है। तो चलो यार ये मैं सैंडी शोर्स के हॉस्पिटल में आ चुका हूँ, जल्दी से अपने हेलीकॉप्टर को लैंड करवाते हैं और इसकी बॉडी को मैं अंदर लेके जाने वाला हूँ। तो यार यहाँ पर मैंने अपना हेलीकॉप्टर अच्छे से लैंड करवा दिया, अभी बस मेरे को इसकी बॉडी को अंदर लेके जाना होगा। तो चलो यार ये मैं नकली ट्रेवर को अंदर लेके आ चुका हूँ और ये डॉक्टर साहब इसको चेक कर रहे हैं और इसकी प्लास्टिक सर्जरी उतारने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलो यार इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटा आइकन दबा देना। खुश रहो, आबाद रहो, मिलते हैं अगली वीडियो में।